तो दोस्तों फाइनली Windows 11 है वो आ चुकी है। अब नई नई विंडो आई है तो यार इसे हर कोई यूज करना चाहेगा, लेकिन जिसके पास पुराना laptop या पीसी है तो वो जैसे ही अपने laptop पीसी में Windows 11 install करने जाते हैं तो भैया Windows 11 install ही नहीं होती है, क्योंकि आपका पुराना वाला पीसी और laptop है वो Windows 11 को सपोर्ट ही नहीं करता है। आपके पीसी या laptop में ना तो Secure boot ऑप्शन अवेलेबल है, ना TPM 2.0 अवेलेबल है, और इसके बगैर भैया Windows 11 install ही नहीं कर सकते। तो यार फिर जिनके पास पुराना पीसी या laptop है तो वो Windows 11 install कैसे करेंगे? क्या उनको नया खरीद के लेके आना पड़ेगा और पुराने वाले को फेंकना पड़ेगा? नहीं दोस्तों, इसी समस्या का समाधान तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपके पास पुराना laptop और पीसी है और जिसके अंदर Secure boot ऑप्शन अवेलेबल नहीं है तो भी आप अपने पुराने वाले पीसी या सिस्टम के अंदर Windows 11 आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। जी हां दोस्तों, पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा, लाइव करके आपको दिखाऊंगा। वीडियो लंबी जरूर बढ़ने वाली है। अगर आपको Windows 11 install करनी है तो भैया वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अपने पुराने वाले laptop या पीसी में Windows 11 install करने से पहले दो तीन बातें मैं आपको बताऊंगा जिनको आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, क्योंकि भले ही आपके सिस्टम के अंदर Secure boot ऑप्शन अवेलेबल हो या नहीं हो, लेकिन ये दो चीजें अगर नहीं आपके पास तो आप कतई ही Windows 11 install है वो नहीं कर पाओगे। क्या क्या ध्यान दीजिएगा। पहली बात, आपके सिस्टम की जो हार्ड डिस्क ड्राइव है वो GPT मोड में होनी चाहिए। जिन साथियों को GPT मोड के बारे में नहीं पता तो आपको यहाँ पे थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। देखिए, हार्ड डिस्क के दो मोड होते हैं, एक होता है MBR मोड और दूसरा होता है GPT मोड। तो Windows 11 वो केवल और केवल GPT मोड को ही सपोर्ट करती है। बाकी जो पुरानी वाली ओल्ड विंडो है वो MBR को भी सपोर्ट कर रही थी और GPT को भी यहाँ पे सपोर्ट कर रही थी। MBR है वो पुराना है, GPDR है वो लेटेस्ट है, इससे आपके पीसी की जो स्पीड है वो और ज्यादा वो बढ़ जाती है। अब लेकिन यहां पे बात यह आ जाती है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे सिस्टम के अंदर कौन सी जो हार्ड ड्राइव है MBR में है या फिर GPT में। तो दोस्तों इसकी प्रोसेस मैं आगे आपको बता दूंगा कि कैसे आप पता लगा सकते हो, और आगे आपको मैं ये भी बताऊंगा कि किस तरह से आप बगैर डाटा लॉस के अपनी जो हार्ड डिस्क ड्राइव है उसको MBR से GPT मोड में, GPT से MBR मोड में आप कन्वर्ट है वो कर सकते हो बगैर डाटा लॉस की। ये जानकारी आपको बताऊंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे पीछे आप पीछे देख रहे हो, ये हमारा पुराना पीसी है। हालांकि कुछ चीजें इसके अंदर इतना पुराना भी नहीं है, लेकिन Secure boot ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इसके अंदर हमारा जो प्रोसेसर है वो भी भैया Windows 11 को सपोर्ट नहीं करता है। जो Microsoft ने जो सीपीयू की या प्रोसेसर की लिस्ट जारी की है उसके अंदर हमारा ये मामला नहीं आता है। लेकिन फिर भी आप यहाँ पे देख रहे हो Windows 11 है वो चल रही है। अब पूरी प्रोसेस आपको बताऊंगा कि कहां से तो आपको विंडो है वो डाउनलोड करनी है, ठीक है, और कैसे इंस्टॉल करनी है पूरी बताऊंगा। लेकिन एक बात होगी, यहाँ पे GPT मोड आपकी हार्ड डिस्क ड्राइव होनी चाहिए। दूसरी बात, आपके पास कम से कम आठ जीबी का एक खाली USB पेन ड्राइव होना चाहिए जिसके अंदर कोई भी डाटा नहीं हो। अगर डाटा पहले से अवेलेबल है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसे दूसरे USB में ट्रांसफर कर लीजिएगा, क्योंकि वो USB फॉर्मेट होने वाली है। अब उस USB को भैया आपको बनाना है बूटेबल। अगर आप बूटेबल नहीं बनाओगे तो भैया आप विंडो इंस्टॉल किसी भी हालत में नहीं कर पाओगे। अब उसे USB को बूटेबल कैसे बनाएं, तो भैया इसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो में जानकारी दे रखी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा यहां पर भी मैं आपको बताऊंगा, शॉर्ट तरीके से बताऊंगा कि बूटेबल आप कैसे बना सकते हो, आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे सीधा चलता हूं मैं पीसी के स्क्रीन पर और वहां पर आपको आगे की प्रोसेस है वो बताता हूँ।
तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ पीसी के स्क्रीन पर और यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आपका laptop या पीसी है वो Windows 11 को सपोर्ट करता है या नहीं करता है। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना जो कि Microsoft का ऑफिशियल सॉफ्टवेयर है, जो कि पहले से ही मैंने मेरे पीसी के अंदर इंस्टॉल कर रखा है और जिसका नाम है PC Health Checker. आगे मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से इसे डाउनलोड करना है। आप जैसे इंस्टॉल कर लोगे तो यहाँ पे देखिए चेक नाउ का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक मैसेज आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पे ये बता देगा कि आपके सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीज़ है और क्या-क्या चीज़ नहीं है जो कि Windows 11 को सपोर्ट करती है नहीं करती है। अगर यहाँ पे मेरे केस की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्रॉस का बटन आ रखा है और आगे ये लिख रखा है कि this PC does not currently meet Windows 11 system requirement, यानी आपका ये जो पीसी है वो Windows 11 को सपोर्ट ही नहीं करता है। आगे यहाँ पे दूसरा एरर मैसेज आ रखा है कि the processor is not currently supported for Windows 11। हमारा प्रोसेसर है AMD Ryzen five two four double zero G का, जो कि Windows 11 को कतई सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन फिर भी आप देखोगे इसी पीसी के अंदर Windows 11 है वो चल रही है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। इस पर राइट क्लिक करते हैं माई पीसी या दिस पीसी पे, और इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपने सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीज़ है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखा देता है। और देखिए यहाँ पे विंडो स्पेसिफिकेशन में देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हो Windows 11 प्रो है और इसका लेटेस्ट वर्जन है और लास्ट जो अपडेट है हमारी विंडो 15 नवंबर 2021 को है, जबकि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ 17 नवंबर 2021 को, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो लेकिन ये सॉफ्टवेयर बोल रहा है कि आपका ये जो सिस्टम है वो सपोर्ट ही नहीं करता है, लेकिन यार फिर भी चल रही है। चलिए यहाँ पे सी ऑल रिजल्ट पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद देखिए यहाँ पे आगे और आपको ऑप्शन मिल जाएंगे या काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जो जो Windows 11 सपोर्ट करती है या फिर जो चीज़ आपके सिस्टम में अवेलेबल है उसके आगे तो देखिए यहाँ पे ग्रीन सिंबल आ जाएगा, और जो सिस्टम अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे देखिए क्लोज का बटन है वो आ जाएगा। खैर इस तरह से तो अपन पता लगा सकते हैं। अब हम ये कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ये जो PC Health Checker का सॉफ्टवेयर है कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वैसे तो मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका डायरेक्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दूंगा, और वैसे आप Microsoft की जो ऑफिशियल वेबसाइट है जब आप इस पर विजिट करोगे, सॉफ्टवेयर डाउनलोड पे क्लिक करोगे, Windows 11 पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से आपके सामने है Windows 11 के बारे में शुरुआत में आएगा, आपको सबसे लास्ट में जाना है, ठीक है।
और सबसे लास्ट में जाने के बाद यहाँ पे देखिए आपके सामने लिंक है वो आ जाएगा, download PC health check app. इस पे आपको क्लिक करना, डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना और अपने पीसी के बारे में वो पता लगा लीजिएगा। ठीक है, पहली स्टेप हमारी कंप्लीट हो गई। अब आती है हमारी दूसरी स्टेप। और दोस्तों दूसरी स्टेप हमारी ये है, अब आपको ये पता लगाना है कि आपके laptop या पीसी के अंदर जो हार्ड डिस्क ड्राइव है वो कौन से मोड के अंदर है, वो MBR मोड में है या फिर वो GPT मोड में है, क्योंकि Windows 11 है वो केवल और केवल GPT मोड को है वो सपोर्ट करता है। और मैं आपको यहाँ राय दूंगा, अगर MBR मोड में है तो उसे GPT में आप कन्वर्ट वो कर लीजिएगा। अब इसका कैसे पता लगाओगे कि हमारे सिस्टम में कौन सा मोड है, GPT है या MBR है, तो फिर से दोस्तों आपको दिस पीसी पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करना है और जैसे आप मैनेज पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पे आपको डिस्क मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सिस्टम के अंदर जो भी हार्ड डिस्क हैं, जो भी ड्राइव हैं, वो सभी ड्राइव आपको यहाँ पे एक एक करके वो दिखा देगा। देखिए मेरे सिस्टम में फिलहाल यहाँ पे दो हार्ड डिस्क ड्राइव हैं, जो एक है एक टीबी की, दूसरी है यहाँ पे 500 जीबी की। यहाँ पे एक का नाम डिस्क जीरो है, दूसरी का नाम है डिस्क वन, और एक ये जो नीचे है वो हमारा पेन ड्राइव है USB, जो कि आगे हमारे काम आने वाला है। अब देखिए जिस भी हार्ड डिस्क के बारे में आपको पता लगाना है कि वो MBR है GPT में, तो उसको आपको यहाँ पे देखिए राइट क्लिक करना है। ठीक है, राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, तो यहाँ से देखिए आप आसानी से पता लगा सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो ये MBR में हमारी, ठीक है, जबकि हमारी जो दूसरी ड्राइव है फ्रेंड्स, इस पे मैं क्लिक करता हूँ, प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ, तो आप यहाँ पे देखोगे वॉल्यूम वाले में तो ये हमारी GPT है। तो इस तरह से आप पता लगा सकते हो और उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब ये मामला यहाँ आके फंस जाता है, इसे कन्वर्ट कैसे करें, तो भैया देखिए कन्वर्ट करने के लिए भी आपको एक सीधा सा सॉफ्टवेयर बताता हूँ, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे डिस्क जीनियस, जो कि बिल्कुल फ्री है। इस तरह का सॉफ्टवेयर है, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आप अपने डिस्क ड्राइव को MBR से GPT और GPT to MBR में कन्वर्ट कर सकते हो। हालांकि इसमें किसी प्रकार का कोई डाटा लॉस नहीं होने वाला, डाटा आपका बिल्कुल है वो सेफ रहेगा। इस तरह का ये सॉफ्टवेयर हम आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए इस तरह का सॉफ्टवेयर है। अब मान लीजिए आपकी ये हार्ड डिस्क ड्राइव है, इस पे आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा convert to guid partition table P, ठीक है। तो ये यहाँ MBR से जीपीटीआर में हो जाएगी, ठीक है, या GPT में हो जाएगी, ठीक है। और हमारी पहले वाली देखिए पहले से ही GPT में है, तो यहाँ पे देखिए कन्वर्ट टू MBR पार्टीशन, अब ये MBR में कन्वर्ट के लिए बोल रहा है क्योंकि पहले से ये GPT में है। तो इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपनी जो हार्ड डिस्क है उसको आप कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। दो स्टेप हमारी कंप्लीट हो गई। इसके बारे में डिटेल से जानना चाहते हो तो यूट्यूब पर काफी सारे वीडियो होंगे कैसे GPT को MBR में और MBR को कैसे GPT में कन्वर्ट करते हैं, काफी सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तीसरी स्टेप है दोस्तों, यहाँ पर आपके पास एक बिल्कुल खाली USB या पेन ड्राइव होना चाहिए, ठीक है, जो कि कम से कम आठ जीबी का होना चाहिए, क्योंकि Windows 11 हम उसी के अंदर है वो डालने वाले हैं और वो उसके अंदर जो भी आपका इंपॉर्टेंट डाटा है उसे आप सेव कर लीजिएगा क्योंकि वो फॉर्मेट होने वाली है। अब यहाँ पे आपके पास जो USB ड्राइव है उसको आपको बनाना पड़ेगा बूटेबल, क्योंकि अगर वो बूटेबल नहीं बनेगी तब तक विंडो आपके पीसी या laptop में नहीं डलेगी। अब बूटेबल कैसे बनाएं, तो देखिए फ्रेंड्स बूटेबल के लिए तो वैसे मैंने एक अलग सी वीडियो बना रखी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा आपको यहाँ बता देता हूँ। देखिए क्या करना है, आपको Rufus नाम का एक वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे इसका लेटेस्ट वर्जन है विंडो 11 के लिए Rufus 3.17 का। अब मान लीजिए जो सिस्टम सपोर्ट नहीं करता तो उसके लिए भी ये फाइल है, यहाँ से डाउनलोड वो कर लेगा, ठीक है। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना, इंस्टॉल करके आपको डायरेक्टली इसे ओपन कर लेना, ठीक है। ओपन करने के बाद देखिए इस तरह से ये सॉफ्टवेयर है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी USB ड्राइव वो सिलेक्ट कर लेना है। हाँ, यहाँ ध्यान रखना है, अगर आपने दो या दो से अधिक USB ड्राइव लगा रखी है तो सबको हटा लीजिएगा, केवल उसी ड्राइव को रखना है जिस ड्राइव में आप विंडो 11 है वो इंस्टॉल है या उसको बूटेबल बनाना चाहते हो, वही आपको रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आता है, कई ऑप्शन आते हैं, तो आपको ये डिस्क और आईएसओ इमेज है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे देखिए सिलेक्ट का ऑप्शन आ रहा है। अब सिलेक्ट का मतलब ये है कि अगर आपके पीसी में पहले से ही विंडो 11 की आईएसओ फाइल है तो इसको आपको क्लिक करना है, ब्राउज करना है, कहाँ पे आपकी आईएसओ फाइल है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अगर आपके पास पहले से ही आईएसओ फाइल नहीं है विंडो 11 की तो यहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ से आपको ऑप्शन है ये पूछेगा कि आप कौन सी जो विंडो है वो इंस्टॉल है वो करना चाहते हो। देखिए कुछ ही सेकंड में ये पूछने लग जाएगा। अब देखिए ठीक है, काफी सारी विंडो आ जाएंगे अपने को, तो विंडो 11 सेलेक्ट करनी है, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे तो विंडो 11 के जितने भी वर्जन है वो सभी वर्जन है आपको यहाँ पे दिखा देगा। और दोस्तों यहाँ पे एक जानकारी देना चाहूंगा, देखिए बिल्कुल जेन्युइन जो ऑफिशियल Microsoft की विंडो 11 की आईएसओ फाइल है ये वही डाउनलोड करेगा, ये नहीं कोई फेक है कोई क्रैक है ऐसी नहीं ये डाउनलोड करेगा। देखिए इस तरह से ये वर्जन आ गया, फिलहाल एक ही वर्जन है, कोई वर्जन नहीं है, इसको आपको कंटिन्यू कर देना है तो आपकी ये जो फाइल है या आईएसओ फाइल है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पे एक जानकारी देना चाहूंगा, देखिए इस Rufus की मदद से यदि आप यहाँ पे डायरेक्ट विंडो 11 की आईएसओ फाइल डाउनलोड करते हो तो यहाँ पे देखिए अगर आपका सिस्टम में विंडो 11 को सपोर्ट नहीं करता तो कुछ ऐसी ये फाइलें डाउनलोड करेगा तो ऑटोमेटिक वो सपोर्ट करने लग जाएगा, फिर डायरेक्टली बूटेबल बना देगा, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए आपकी पूरी विंडो है वो डाउनलोड हो गई, आईएसओ फाइल है वो डाउनलोड हो गई, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, वो तो आपकी इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है। अगर आपके पास पहले से आईएसओ फाइल है तो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। फॉर डेमो के लिए मेरे पास पहले से ही एक फाइल है और यहाँ पे विंडो 11 मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन पूछेगा, अगर आपकी विंडो डाउनलोड हो जाती है तो फिर भी यहाँ पे देखिए ऑप्शन है वो आने वाला है।
अब देखिए यहाँ पे इमेज ऑप्शन काफी सारे ऑप्शन आ रखे हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। अब देखिए यहाँ पे standard window 11 install TPM 2.0 plus secure boot, अगर आपके सिस्टम के अंदर ये अवेलेबल है तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए extend window 11 install no TPM no secure boot, अगर आपके सिस्टम के अंदर ये चीज अवेलेबल नहीं है तो आपको यहाँ पे no TPM no secure boot है आपको सेलेक्ट कर लेना है। और अक्सर पुराने वाले सिस्टम में आपको यही सेलेक्ट करना है, क्योंकि इस तरह की कुछ ये फाइल है आपकी USB के अंदर है वो इंस्टॉल कर देगा विंडो के अंदर बूट, जब ये बूटेबल बनाएगा तो आपको यहाँ पे जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है विंडो 11 की उसकी जरूरत है वो नहीं पड़ने वाली, ठीक है। इसको आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज पार्टीशन स्कीम, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे MBR और GPT। तो आपको यहाँ पे GPT सिलेक्ट करना है। लेकिन एक बात को भी आपको ध्यान रखना है, आपको GPT तभी सिलेक्ट करना है जब आपकी जो सिस्टम की हार्ड डिस्क ड्राइव हो GPT मोड में हो। अगर वो MBR मोड में है तो आपको यहाँ पे MBR मोड के अंदर आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है, याद रखना। यानी जिस सिस्टम में, जिस पीसी के अंदर आप विंडो डालना चाहते हो वो GPT में है तो GPT सिलेक्ट करो, MBR में है तो MBR में सिलेक्ट करो। लेकिन आपको मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा कि जिस पीसी के अंदर या जिस हार्ड डिस्क के अंदर आप ये विंडो इंस्टॉल करने जा रहे हो तो भैया उसकी जो हार्ड डिस्क है GPT में कन्वर्ट कर लीजिएगा, क्योंकि अगर GPT में कन्वर्ट नहीं करोगे तो भैया आपके सामने समस्या आएगी, क्योंकि विंडो 11 है वो GPT मोड को सपोर्ट करता है। भले ही आपके अंदर दो ऑप्शन है, TPM है, बूट सिक्योर है, वो नहीं हो, लेकिन GPT होना जरूरी है। अगर MBR में करते हो तो वैसे देखिए ये जो सॉफ्टवेयर है वो MBR में भी ये बूटेबल बना देगा, लेकिन भैया उसके अंदर आपको आगे समस्या आने वाली, तो मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा। आप है GPT के अंदर ही है वो कीजिएगा, ठीक है। ये सिलेक्ट कर लीजिए, फिर आपको आगे कोई छेड़खानी नहीं करनी, बाकी सेम का सेम आपको यहाँ पे रख देना, ठीक है। इसके बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो USB ड्राइव हो एक पहली बार तो पूरी तरह फॉर्मेट होगी, फिर विंडो 11 की फाइलें हैं वो उसके अंदर चली जाएंगे, वो बूटेबल है वो बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको आगे का कार्य ये है जो कि आगे आपको बताऊंगा, विंडो इंस्टॉल कैसे करते हैं पीसी के अंदर वो काम करना। अब यहाँ पे बाय the way friends मान लीजिए ये जो रिफ्यूज की मदद से हमने USB ड्राइव को बूटेबल बनाया, ठीक है, यहाँ पर हमने no TPM no secure boot का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लिया, लेकिन फिर भी जब अपने पीसी के अंदर laptop के अंदर विंडो 11 इंस्टॉल करते हैं तो आगे भी ये सिस्टम रिक्वायरमेंट फेल बता देता है कि विंडो 11 है ये आपका सिस्टम सपोर्ट नहीं करता है। बाय the way कई बार ऐसी दिक्कत आ जाती है, मेरे सामने भी आ गई, तो आपको मैं पहले ये बता रहा हूँ, अगर ये मामला यहाँ से काम नहीं करता है, ये फंडा फेल हो जाता है, तो यहाँ पे आपको मैं एक दूसरा जुगाड़ बताता हूँ। अब दूसरा जुगाड़ क्या है वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए रिफ्यूज की मदद से बूटेबल आपने आईएसओ बना ली या बूटेबल बना लिया, विंडो की फाइल डल गई, वो काम नहीं कर रही है, तो फिर आपको क्या करना है, तो यहाँ पे देखिए एक फाइल है जो कि आपको विंडो की फाइल के अंदर रिप्लेस करनी। अब देखिए मान लीजिए आईएसओ फाइल आपकी विंडो की, इस पर आपको राइट क्लिक करना है और इसको आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लेना है या माउंट कर लेना है, एक्सट्रैक्ट कर लेना कोई भी सॉफ्टवेयर की मदद से, ठीक है। जब आप इसे एक्सट्रैक्ट करोगे तो इस तरह से देखिए विंडो 11 की जो फाइल है आपके सामने आ जाएंगी और यहाँ पे एक फाइल या फोल्डर मिलेगा आपको सोर्स का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर एक फाइल है, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। ये जो फाइल है आप आराम से देख लीजिएगा, ढूंढ लीजिएगा, A double P R A I S E double R E H, इसको अप्रेजर डॉट डिल बोलते हैं, ठीक है, जो भी बोलते हैं आप समझ लीजिएगा। इस फाइल को आपको रिप्लेस करना है। अब वो फाइल कौन सी होगी, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस फाइल का एक लिंक मिल जाएगा, ठीक है। वो लिंक के अंदर भैया वो फाइल है, इस फोल्डर में लाके आपको रिप्लेस है वो कर देनी है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं एक बार के लिए तो देखिए इस तरह की ये फाइल है, यहाँ पे इसको कॉपी करना है, ठीक है। राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना, मैं इसको मोर ऑप्शन कर लेता हूँ, Windows 11 में कुछ लेटेस्ट चीज़ है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको इस सोर्स वाले फोल्डर में लाके यहाँ पे लाके आपको पेस्ट है वो कर देना है। पेस्ट का ऑप्शन भी डायरेक्ट नहीं आ रहा है, एक बार पेस्ट करते हैं तो ये देखिए पूछेगा रिप्लेस, तो आप इसे रिप्लेस वो कर दीजिएगा। हालांकि मैं फिलहाल रिप्लेस नहीं कर रहा हूँ। रिप्लेस करने के बाद फिर से आपको ये जो रिफ्यूज वाला सॉफ्टवेयर है इसकी मदद से आपको ये जो फाइल है, हालांकि हो सकता है कि जब आपने यहाँ पे देखिए ये आईएसओ फाइल के अंदर जब यहाँ पे क्लिक करते हो, मैं एक बार दूसरा फोल्डर ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे ये देखिए आईएसओ फाइल है, ये कहाँ गया, मैं पीछे करता हूँ एक बार, इसको पीछे कर लिया। ये हमारी आईएसओ फाइल है, देखिए पीछे यहाँ पे कर लेता हूँ, हाँ ये है। अगर मान लीजिए यहाँ पे इसके अंदर राइट क्लिक करके सोर्स वाला फोल्डर ओपन करते हो और कॉपी रिप्लेस नहीं होती है, एरर मैसेज आ जाता है, तो फिर आपको जैसे विनजिप का एक सॉफ्टवेयर होता है उसकी मदद से इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। और इस तरह से ये जो फोल्डर है, देखिए यहाँ पे मेरा फोल्डर बन रखा है, इस तरह से मैंने पहले से एक फोल्डर बना रखा है, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको सोर्स वाले फोल्डर पर क्लिक करना है और वो फाइल यहाँ पे लाके आपको रिप्लेस कर देनी है। फिर इसी फोल्डर को ये देखिए इसको आपको आईएसओ के अंदर कन्वर्ट करना है। अब आईएसओ के कन्वर्ट करने के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, आप यूट्यूब पे देख लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। वो आईएसओ में कन्वर्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे अपना देखिए ये जो सॉफ्टवेयर है कहाँ गया वो रिफ्यूज वाला, मैं ओपन करता हूँ, शायद क्लोज कर दिया मैंने यहाँ पे। चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद इस तरह से आएगा, फिर से आपको बूटेबल है वो बना लेना, यहाँ से आईएसओ फाइल है वो सिलेक्ट कर लेनी है और डायरेक्ट बूटेबल है वो बना लेना। इतना काम हो गया। अब मान लीजिए ये दूसरा जो जुगाड़ है आपका 100% है वो काम करेगा। इसी जुगाड़ से मैंने ये हमारा जो Windows 11 है मैंने इंस्टॉल किया है और यहाँ पे फिलहाल भी देख रहे हो कि मेरे पीसी के अंदर Windows 11 है वो चल रहा है। चलिए ये काम कर दिया, यहाँ तक कि हमारी सारी स्टेप है वो कंप्लीट होगी। हालांकि दोस्तों वीडियो काफी लंबा बनने वाला है, लेकिन बने रहे अगर आपको Windows 11 डालना है, ठीक है। अब चलते हैं अपन सीधा अपने पीसी की स्क्रीन पर, अपने सीपीयू की की ओर चलते हैं, जहां पे अपन अपने सीपीयू के अंदर जो USB है, पेन ड्राइव वो लगाएंगे और किस तरह से आगे आपको Windows 11 डालनी वो प्रोसेस मैं आपको बताता हूं।
तो फ्रेंड्स ये है हमारा पीसी और इसी पीसी में अपन Windows 11 install करेंगे विदाउट Secure boot के। हालांकि मेरे पीसी में Secure boot का ऑप्शन है वो अवेलेबल है, फिर भी इसे हम डिसेबल करेंगे और डिसेबल करने के बाद Windows 11 है वो इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। और ये है हमारा USB ड्राइव या पेन ड्राइव जिसमें हमने Windows 11 है वो इंस्टॉल है वो कर रखा है, जिसको हमने बूटेबल बना रखा है। इस USB को अपने पीसी के साथ मैं कनेक्ट कर देता हूं और पीसी के साथ कनेक्ट करने के बाद अपने पीसी को करते हैं ऑन।
और ऑन करने के बाद इसकी बायो सेटिंग है आपको मैं ओपन करके वो दिखा देता हूँ। और बायो सेटिंग को ओपन करने के लिए मैं यहाँ पे कीबोर्ड से डेल की है वो प्रेस करता हूँ। हालांकि जो अलग-अलग जो मदरबोर्ड होते हैं उनकी बायो सेटिंग को ओपन करने के लिए शॉर्ट की है वो भी अलग-अलग होती हैं। तो आप अपने मदरबोर्ड की बायो सेटिंग की जो शॉर्ट की है वो गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं, और वैसे मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पर है वो भी दिखाऊंगा, तो आप उसकी मदद से अपने पीसी की या अपने मदरबोर्ड की बायो सेटिंग ओपन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पीसी की बायो सेटिंग है वो ओपन हो गई। और यहाँ पे दो छोटी-छोटी बातें और मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे अगर बात करें अपने प्रोसेसर की, तो इसके अंदर AMD Ryzen five two four double zero G का प्रोसेसर है, जो कि भैया विंडो 11 को सपोर्ट नहीं करता है। आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे जाके सर्च कर सकते हैं, इस प्रोसेसर का नाम आपको दिखाई नहीं देगा। अगर मदरबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे देखिए जो मदरबोर्ड है वो MSI का है। अगर सीरीज की बात करें तो इसकी जो सीरीज है वो है बी चार सौ पचास एम प्रो एम टू है, जो कि सपोर्ट नहीं करता है। चलिए ये तो रही प्रोसेसर और मदरबोर्ड की बात। अब मैं आपको Secure boot की जो सेटिंग है वो आपको दिखा देता हूँ। डायरेक्ट सेटिंग पे क्लिक करते हैं और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग पे आते हैं और यहाँ पे देखिए आपको एक सेटिंग मिल जाएगी, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे हमने यहाँ पे देखिए विंडो 10 डब्ल्यू एच क्यू एल सपोर्ट है वो इनेबल कर रखा है, इसको अपन डिसेबल करेंगे। और यहाँ पे Secure boot वाले ऑप्शन पे देखें तो देखिए इसको भी हमने यहाँ पे डिसेबल कर रखा है। आप यहाँ पे देख सकते हो इसको हमने यहाँ पे डिसेबल है वो कर रखा है। एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, चलिए फोकस करता हूँ मैं कैमरे का, और शायद आपको दिख रहा होगा, है ना, डिसेबल है। इसको अपन बैक करते हैं और इसको मैं यहाँ से इसको डिसेबल कर देता हूँ, ठीक है। डिसेबल करने के बाद एक सेटिंग और आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा। और यहाँ पे देखिए बूट वाले ऑप्शन पे चलते हैं और बूट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे बूट मोड सेलेक्ट, तो यहाँ पे देखिए लेगेसी प्लस UEFI दोनों सेलेक्ट हैं, क्योंकि विंडो जो 11 होती है जो बूट मोड होता है वो UEFI पर ही स्टार्ट होती है वरना उसको ये सपोर्ट नहीं करती है। लेकिन अपनी इसको लेगेसी प्लस UEFI दोनों मोड के ऊपर है, इसको रन करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। एक चीज ये है। इसके अलावा एक चीज और आपको मैं दिखाना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे मैं सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पे देखिए ट्रस्ट कंप्यूटिंग वाला ऑप्शन आता है। नॉर्मली विंडो 11 क्या है कि वो TPM 2.0 है उसको ये सपोर्ट करता है। हालांकि मेरे मदरबोर्ड के अंदर है, इसको आपको इनेबल रखना है। अगर आपके मदरबोर्ड के अंदर ये सेटिंग अवेलेबल है तो इसे आपको ऑन करना है, अगर नहीं है तो भी विंडो है डल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए ये रही हमारी सेटिंग के बाद। अब डायरेक्टली मैं इसको क्लोज करता हूँ और सेव है वो कर देता हूँ। सेव करने के बाद फ्रेंड्स हमारे विंडो स्टार्ट हो जाएगी। सबसे पहले अपन USB ड्राइव को बूट करवाते हैं और बूट करवाने के लिए कीबोर्ड से अपन F11 है वो प्रेस करते हैं, जो कि अलग-अलग मदरबोर्ड के लिए अलग-अलग है। हमारे ये जो AMD का या फिर यहाँ पे MSI का मदरबोर्ड है इसकी शॉर्ट की है वो F11 है।
अब जैसे मैंने यहाँ पे देखिए F11 यहाँ पे प्रेस किया और प्रेस करने के बाद आप यहाँ स्क्रीन पे देखोगे बूट वाले ऑप्शन आ चुके हैं कि भैया आप किससे बूट है वो करवाना चाह रहे हो। तो हमारी तो USB है जो कि स्कैन डिस्क की है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्कैन डिस्क वाले पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर रखा है, ठीक है। और एक बार मैं इसको थोड़ा सा आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ, हालांकि थोड़ा वाइट है, कैमरे के अंदर फोकस है वो कम आएगा, फिर भी मैं आपको यहाँ पे तो इसका आईओएस एक बार कम कर देता हूँ। और देखिए आईओएस कम करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे, शायद मैं तो नज़र नहीं आ रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको ये बूट के जो ऑप्शन मिल रहे हैं, देखिए स्कैन डिस्क आ रहा है, ये हमारी हार्ड ड्राइव है, ठीक है, सीडी ड्राइव है, ये सब यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं एक बार इसकी जो बायोस है, आईओएस है वो एक बार फिर से इसकी बढ़ा देता हूँ ताकि क्लियर है अपन यहाँ पे दिख जाए। चलिए ये हमारी आईओएस सेटिंग कैमरे की मैंने यहाँ पे कर दी और सीधा मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करता हूँ। और इंटर प्रेस करने के बाद हमारी यहाँ विंडो 11 की जो बूटिंग प्रोसेस है या इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट है वो हो जाएगी कुछ ही सेकंड में। हालांकि थोड़ा टाइम ले सकता है, ये आपके मदरबोर्ड पर डिपेंड करता है कि उसकी कितनी स्पीड है या फिर आपकी जो USB है उस पर ये डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पे कुछ ही सेकंड के अंदर अभी स्टार्ट ये होने वाली है, हालांकि थोड़ा सा टाइम लग रहा है। देखिए यहाँ पे ये आ गया है, यहाँ पे सर्चिंग होने लग गई है और आप यहाँ पे देखोगे ब्लू स्क्रीन है वो भी आ चुकी है। इसका मतलब है कि हमारा जो विंडो है अभी इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ से अपन एक बार मैं इसकी आईओएस सेटिंग कम करता हूँ यहाँ से, और यहाँ से सबसे पहले लैंग्वेज है वो आपको सिलेक्ट करनी होती है, ठीक है। अपने इंग्लिश इंडिया को सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे, क्योंकि अपन सब इंडियन हैं। और चलिए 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 मैंने यहाँ पे इसको ये सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। और कीबोर्ड है वो इंग्लिश इंडिया का ऑटोमेटिक है वो आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे देखिए इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन है वो आ चुका है यहाँ पे, ये देखिए इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन आ चुका है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखिए हमारे विंडो की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाती है। और सबसे पहले यहाँ पे आपका जो वर्जन है वो पूछेगा कि भाई कौन सी जो विंडो आप इंस्टॉल है वो करना चाह रहे हो। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले ये ये पूछ रहा है यहाँ पे प्रोडक्ट की, तो I do not have a product key है, हमारे पास कोई की नहीं है, इसको अपन स्किप कर देते हैं। स्किप करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक बार मैं इसकी आईओएस और कम करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर काफ़ी सारी ऑपरेटिंग सिस्टम है आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, जैसे Windows 11 होम है, होम एन है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे विंडो 11 प्रो है, इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसको सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे विंडो की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। लाइसेंस एग्रीमेंट को अपन येस कर देते हैं, यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए custom install window only advance. देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आ रखे हैं। अगर आपके पीसी में पहले से विंडो 10 इंस्टॉल है, अगर उसको आप अपग्रेड करना चाहते हो तो ऊपर वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। और या फिर आप एकदम नया पीसी बनाना चाहते हो तो फिर आपको custom install Windows only advance वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। चलिए मैं इसको क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मेरे पीसी के अंदर जो भी यहाँ पे ड्राइव हैं, हार्ड डिस्क ड्राइव हैं, जो पार्ट हमने बना रखे हैं वो सारे पार्ट यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो अपन यहाँ पे पार्ट वाले टू को यहाँ से फॉर्मेट करते हैं, ठीक है। फॉर्मेट करने के बाद देखिए एक बार यहाँ पे आप देख लीजिएगा शो डिटेल, ठीक है। शो डिटेल यहाँ पे करोगे तो ये बोल रहा है कि कम से कम इतनी नीड है, विंडो इंस्टॉल के लिए आपकी हार्ड डिस्क के अंदर या ड्राइव के अंदर होना जरूरी है। तो मैं एक बार इसको फॉर्मेट कर देता हूँ। चलिए फॉर्मेट किया और फॉर्मेट करने के बाद यहाँ पे हमारी ये जो पार्ट है हार्ड डिस्क का, ये फॉर्मेट हो जाता है। अब अपने यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। पहले ये जो नेक्स्ट है इस पे क्लिक नहीं हो रहा था क्योंकि हमारी जो पार्ट है उसकी कैपेसिटी वो कम थी, तो मैंने इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे हमने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक और नई प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है we could not create a new partition और locate an existing one, for more information see the setup log file. अब ये क्या मामला हो गया, तो यहाँ पर आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपको अपनी जो हार्ड डिस्क ड्राइव उसे फॉर्मेट करने की कोई आवश्यकता नहीं है, डाटा बिल्कुल सेव रहेगा, कोई भी डाटा वो डिलीट नहीं होगा। इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए आपकी जो हार्ड ड्राइव है उसके अंदर जो आपकी सी ड्राइव है उसको एक बार आपको डिलीट करना है। पहले तो आप ये ट्राई कर लीजिएगा, अगर फॉर्मेट करने के बाद अगर काम बनता है तो ठीक है, अगर नहीं बनता है तो फिर आपको इसको डिलीट करना है, केवल उसी पार्ट को डिलीट करना है। जैसे हमारी पुरानी विंडो जिसके अंदर इंस्टॉल थी, जो सी होती है ड्राइव होती है, उसी को आपको डिलीट करना है। और इसके अलावा एक यहाँ पे देखिए सिस्टम में रिजर्व है और यहाँ पे ड्राइव बना रखी है यहाँ पे जो तकरीबन 500 MB के लगभग होती है, इन दोनों को आपको यहाँ पे डिलीट करना है। तो चलिए सबसे पहले अपन यहाँ पे सी को डिलीट है वो कर देते हैं। चलिए मैं यहाँ पे सी को डिलीट है वो कर देता हूँ और चलिए सी को मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया। और सी को डिलीट करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा टाइम है वो लग सकता है। अब जैसे हमने यहाँ पे सी को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्रिएट न्यू का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है, तो आप नया वो बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक बार में ये जो अपने जो सिस्टम रिजर्व वाली इसको भी अपने यहाँ पे डिलीट कर देते हैं, ठीक है। चलिए इसको भी मैं यहाँ से डिलीट है वो कर देता हूँ। चलिए इसको भी मैंने यहाँ पे डिलीट है वो कर दिया। अब आप यहाँ पे देखोगे कि अनलोकेटेड स्पेस है वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब सबसे पहले अपनी जो सी ड्राइव है इसको अपने को क्रिएट करना है, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली अपन यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करते हैं और जैसे ही अपन यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करते हैं तो हमारी यहाँ सी ड्राइव हो बन जाएगी और रिजर्व है जो ड्राइव है वो भी ऑटोमेटिक है वो साथ है वो बन जाएगी। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम है वो लग सकता है, नो टेंशन, थोड़ा सा वेट कीजिएगा आप। चलिए हमारी ड्राइव हो क्रिएट हो गई, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो देखिए फ्रेंड्स हमारा विंडो इंस्टॉल होना स्टार्ट है वो हो चुका है, पूरी प्रोसेस है यहाँ पे चलने वाली है, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा। मैं वीडियो को यहाँ से फास्ट फॉरवर्ड है वो यहाँ पे करूँगा और एक बार यहाँ पे मैं अपनी आईएसओ सेटिंग है वो भी बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको मेरा चेहरा है वो दिख जाए। देखिए ठीक है, अब मैंने यहाँ पे अपने कैमरे की आईएसओ है वो बढ़ा दी, हालांकि यहाँ पर आपको वाइट वाइट नजर आ रहा है, कुछ भी नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ मैं नजर आ रहा हूँ। तो इस प्रोसेस को है वो आप चलने दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं।
तो लो मैं भी फिर से यहाँ पे आ गया हूँ और यहाँ पे अपने कंट्री का रीजन है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, इंडिया कर लेते हैं, येस पे क्लिक करते हैं और नेक्स्ट स्टेप आ जाती है इसके बाद। और इसके बाद यहाँ पे अपने कीबोर्ड का लेआउट है वो सिलेक्ट करना है, इंग्लिश इंडिया सिलेक्ट करते हैं, येस पे क्लिक करते हैं। और, और फिर ये बोल रहा है कि आप सेकंड कीबोर्ड सिलेक्ट करना चाहते हो, नहीं अपन नहीं करना चाहते, इसको स्किप करते हैं यहाँ से। और स्किप करने के बाद देखिए और इस तरह से आ जाती है। और ये बोल रहा है कि इंटरनेट कनेक्शन है नहीं है, I do not have internet connection, without internet connection के काम करने वाले हैं अपन यहाँ पे। और फिर बोल रहा है connect now you quick get start on your device, no अपन यहाँ पे कंटिन्यू विद लिमिटेड सेटअप पे करते हैं, बाद में इसको फुल कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं है। और यहाँ पे अपने सबसे पहले पीसी का नाम आपको देना है, तो चलिए मैं यहाँ पे नाम है वो लिख देता हूँ यहाँ पे। चलिए मैंने यहाँ पे नाम लिख दिया, नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। पासवर्ड देना चाहते हो तो आप यहाँ पासवर्ड दे सकते हो और वरना बाद में भी आप लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अपने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, कोई पासवर्ड है वो नहीं लगाएंगे फिलहाल। और चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। और यहाँ से अपनी विंडो कम्प्लीटली है, लगभग है वो इंस्टॉल हो चुकी है। एक बार देखिए ही लिख के आ गया है कि आप अपनी जो पीसी है वो स्टार्ट होने के लिए फ़िलहाल यहाँ पे बिल्कुल तैयार है, रेडी है। और यहाँ पे कुछ सेकंड का समय और लगेगा। तो फ्रेंड्स ये आ गई है हमारी डेस्कटॉप। देखिए हमारा पीसी है बिल्कुल यहाँ पे रेडी हो चुका है और इसको एक बार अपन क्लोज करते हैं। अब देखिए विंडो 11 का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे है वो दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए जो पहले अपन स्टार्ट बटन थे या विंडो बटन था वो यहाँ पे लेफ्ट साइड में था कोने में, है ना। अब यहाँ बीच में आ गया, इसको अपन यहाँ लेफ्ट साइड में भी कर सकते हैं और सेंटर में भी कर सकते हैं। इसकी सेटिंग है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे जैसे क्लिक करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे इसके बारे में आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, ताकि आप इसके यूज है वो कर सको आसानी से। फिलहाल हमारा इंटरनेट कनेक्ट नहीं है इसके साथ, हमने सारे इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो हटा रखी है। अब देखिए फ्रेंड्स हमारी इस डेस्कटॉप के ऊपर दिस पीसी या माई पीसी का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है, केवल रिसाइकिल बिन का है, ये जो माइक्रोसॉफ्ट वाला ये आ रहा है। दिस पीसी को कैसे इनेबल करेंगे, कैसे यहाँ पे शो करेंगे, तो यहाँ पे आपको माउस की राइट क्लिक करना है और पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। चलिए इसको मैं बड़ा कर देता हूँ। बड़ा करने के बाद यहाँ पे नीचे आते हैं, थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और उसके बाद और नीचे आते हैं, डेस्कटॉप आइकन सेटिंग है, इस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए कंप्यूटर वाला ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। मैं इसको क्लोज करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि दिस पीसी यहाँ पे आ चुका है। क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे आपके जो डिस्क ड्राइव के पार्ट हैं आपको इस तरह से वो दिखाई देंगे। चलिए अब अपन पहले बात कर रहे थे, ये देखिए अपने ये जो टास्क बार है इसके अंदर ये देखिए विंडो वाला ये सेंटर में आ रखा है, इसको लेफ्ट में कैसे लेके आएंगे, वापस आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है, पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और थोड़ा सा नीचे आना है और टास्क बार का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इस पे आपको क्लिक करना है, नीचे आना है और यहाँ पे देखिए टास्क बार बिहेवियर्स, इस पे आपको क्लिक करना है। फिलहाल यहाँ पे देखिए टास्क बार अलाइनमेंट है जो कि सेंटर में है, आप यहाँ पे देख सकते हो सेंटर में है, इसको अपन लेफ्ट में कर देते हैं। अब जैसे देखिए ये लेफ्ट में चली गई, वापस सेंटर करते हैं तो देखिए वापस सेंटर में आ जाएगी। एक बार अपन इसको लेफ्ट में ही रख लेते हैं, क्लोज करते हैं, ठीक है। क्लोज करने के बाद यदि हमें अपने पीसी को स्विच ऑफ करना है या शटडाउन करना है तो वो सेटिंग अपन कैसे करेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। विंडो की के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए पावर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। दो ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे, शटडाउन और रिस्टार्ट। यहाँ से आप अपने पीसी को शटडाउन है वो कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी सेटिंग है फ्रेंड्स, अगर आपको अपने पीसी की सेटिंग करनी है तो यहाँ से देखिए आपको राइट क्लिक करना है, डिस्प्ले सेटिंग आपको मिल जाएगी, पर्सनलाइज सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फोल्डर अगर आप क्रिएट करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे देखिए एक व्यू का और ऑप्शन आ रखा है विंडो 11 के अंदर। अगर आप अपने यहाँ पे डेस्कटॉप को यहाँ पे शो करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए शो कर सकते हो, और हाइड करना चाहते हो तो मैं यहाँ पर एक बार क्लिक कर देता हूँ तो देखिए जो भी आइकन थे अपने डेस्कटॉप पे वो सारे गायब हो गए, ठीक है। वापस लाने के लिए व्यू पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है माउस की और शो डेस्कटॉप आइकन, ठीक है। तो इस तरह से आ जाएंगे। पर्सनलाइज की और भी काफ़ी सारी सेटिंग है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो। जो जो आपको कुछ करना है, जैसे टाइम सेट करना है, लैंग्वेज सेट आपको करनी है, तो यहाँ पे हर एक चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। देखिए बैकग्राउंड है, ठीक है, आ रहा है बैकग्राउंड इमेज है, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो जो भी आप करना चाहते हो। इस तरह से ये देखिए जो भी आप चेंज करना चाहते हो। हालांकि विंडो 11 का बाय डिफॉल्ट यही है थीम, आप देख सकते हो, इसी को अपन रहने देते हैं, ठीक है। इसी तरह से आप कर सकते हो। वापस थोड़ा सा बैक चलते हैं, एक दो सेटिंग और आपको यहाँ पे बता देता हूँ। और यहाँ पे टच कीबोर्ड है, यदि आपके पीसी या laptop के अंदर टच की फैसिलिटी है तो उसको आप यहाँ से इनेबल है वो भी कर सकते हो। हालांकि तकरीबन तकरीबन ये नहीं होता है तो इसको अपन ऑन नहीं करेंगे, वापस बैक चलते हैं, ठीक है। इसके अलावा यदि आपको अपने पीसी का डेट और टाइम सही करना तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में टाइम एंड लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना हो तो यहाँ से आप चेंज है वो कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स यदि आप अपने विंडो को अपडेट करना चाहते हो या अपने विंडो को देखना चाहते हो या उसको एक्टिवेट करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए विंडो अपडेट यानी अप टू डेट, यानी कोई अपडेट नहीं है फिलहाल यहाँ पे अवेलेबल, क्योंकि हमने यार इंटरनेट तो कनेक्ट नहीं कर रखा है। तो इस तरह से नॉर्मल सेटिंग है फ्रेंड्स, आप जैसे जैसे इसके अंदर काम करोगे तो आप आसानी से इसे सीख जाओगे। चलिए एक बार मैं यहाँ पे अपने कैमरे की I S वो ठीक कर लेता हूँ ताकि मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्लियर है वो दिखने लग जाऊँ। तो देखिए यहाँ पे चलिए, तो कहने का मतलब है इसको इंस्टॉल कीजिएगा और आप काम कीजिएगा, आराम से सीख जाओगे। और मैं भी इसके मज़े लेता हूं और कुछ इसकी इंटरनल जो सेटिंग है मज़ेदार वो भी आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। फिलहाल इस तरह से देखिए हमने विदाउट यहाँ पे Secure boot को इनेबल किए हुए है अपने पीसी के अंदर, हमने यहाँ पे विंडो 11 है वो इंस्टॉल कर ली है। इसके अलावा यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे है वो कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा।
और वीडियो यार अच्छा लगा होता है वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन है उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लेना ताकि इसी प्रकार की नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।